आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे क कै內 तो राजेश तरह आज ढु travaillए पर हमारे साथ एक सत्र आड जूड़ेंगे तेम जिस तरीके से कांग्रेस शासंकाल में ने दिखा कि अब बीजेपी ने बामदा के से पहले कि इस्टह फईर के वाधा किए था दरणी चंदि만 भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखे राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजसल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गरिफतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आए है क्योंकि हमारा एक सुत्री माँग है निमितिकरण जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे कर के बोला गया था लेकिन हमारा अज विकट कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़ा नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे नियमिति करन्ट लेकर रहेंगे के द्वे हैं ? के वादा उसन को वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सथा में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीती घर की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी उसमें यहाँ पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वह तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल ब रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर अंदोलन ने दिख रहे हैं किया नहीं रहूं इस पूर करेंट में बीज़ेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ करने पहुंचे थे यहां पर जो है सविधाकरी में आगे बढ़ चुके है जेल बड़ अंदोलन के लिए लेकिन साथ ये भी देखना होगा कि चुकि बीज अनिशित काली नहरताल कर रहे हैं प्रदेश के सविधा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा करमचारी महासूं के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे ह उनके आंदुलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे के तो राजेष राज हमारे सवगिया और सद्य जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुड़ेंगे राजिश जिस तरीके से कॉंगруш में ने देखा बिजेपी ने वाधा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्श नी ब해 ऐसे ही वाधा किया था 能ी चंदिल भी आज पोंचे जेल भरो आंदोलण का कि प्रीफ इसा अंदोलण की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बाद नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करण क्या कहेंगे हना है एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहें कि इस वादे परनतु फिर हाल हम सत्था पक्ष के सासन में हैं वादा सत्था पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए हैं कि असुधनी बारिश में भीगते हुए यह आपर पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है। गिरफतार करके औस्थाई तोर पे जो जेल कर रहे हैं उसमें रखा जा रहा है। पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे। बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहाँ पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक त कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा कर्मचारी रैपूर में जुच चुके हैं यह सारे कर्मचारी अपती ग्रिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा कर्मचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदुलन को समरतंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारी और निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है में हमें पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पुरी साथ उठाएंगे तो राज़ेश राज है उखी और चिह जदskेली के साथ इस खबर पर हमारे साथ 30 लाए जुड़ेंगे तकर encouraging से क्शासन काल में इस पहले आलाइश है पालुघ के अलाइश की कि क्या सुरूप है इस अंदूलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजसल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला कहा था लेकिन हमारा आज विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन ल साथे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें डटे लिए पहुचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको जी आपको वह तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इनकरमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुए हैं रहुए हम समझ पारे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा कर्मिया अब जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन चुकि यहां पर बीजेपी ने कहा था नरणचंदल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलन में दिख रहे हैं क्या भी जेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा कर्मिया आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सवीदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सवीदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सरव विभागे सविदा करमचारी महासिक के बैनर तले अंस्छित करिंध हरताल कर रहे हैं अन्दोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी ओर भळग गए हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरी ताकत के साथ उठाएंगे देखे तो राजेश राज हमारे सोगी और जद्यानकारी के साथ इस खभर पर हमारे साथ एक सोत लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस अंदोलन की उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गृबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया लेकिन हमारा अज विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर ले एक जो नरायन चंदल जी ने आज कहा कि सरकार बंती है तो वस्वपको नियमित करेंगे ऐसा ही बाधा कॉंग्रेस था क्या के वादे का स्वागत है परन्तु फिरः हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो मैने का उनको नुक्ते वहार हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती करण की मांगो लेकर पूरे लोग भरी बारीस में यह आप पूरे प्रदेश से अपन्द्रह हजार से जियादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल पनाया गया है और उस गेट से होकर कि आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामेल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके लेकिन इन करमचारियों के कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जे रहेंगे जे रहें राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहें हम समझ पारें हैं आपर बड़ी सु नहीं रहें इस पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सवीदा करमें आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवा राइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सवीदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सवीदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सवीदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए ह उनके आंदुलन को समर्तन देने नेता परतिपक्ष् निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रती प्रक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराणे चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराणे चंदेल ने ये एलान कर दिया है कि हम अपने चुनाओ घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्व उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो तो राजर श्राज हमारे सोगी और स Discovery के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुडएंगे राजर जिस तरीके से कॉंग्रेस उठाएंगे कि बीज़ेपी ने वादा कि चैसे पहले चुनितल भी चैपक हमते शाथ देखाएंगे देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम ल प्रफटार को यहां लेने के लिए आए है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज जी तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दील में करने करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी नहीं लिए जा रहे इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐस सब्सक्राइब करना चाहिए अब इस समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें डटे लिए पूरे लोग भरी बारी उसमें यहां पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वह तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंद्रह हजार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को ग आजेश आप जिस तरीके से तस्यूरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं यहां पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल भर अंद्रों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुंचे थे कि वह समर्थम नेंगे तो क्य हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भर अंद्रों के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंद्रों क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंद्योर में शाचिंदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने कि लिए निकलेंगे itself ऊष्तीस गड़ विभागेशय महासियों के बेनर अंचषित कारिंध हरताल कर रहे है उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया इनकी वागों को सामिल करेंगे और नीमित करेंगे और आज कल से हमारी विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्थियों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुरा तो राजेश राज राज हमारे से और जुद द्रामकारी के साथ इस खबर पर हमारे सथ एक सवत जुड़ेंगे राजश जिस तरीके से कॉंगरेस शासनकाल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वाधा किसे पहले भाजपा के सैंग्रों कमें कोंगरेस रचा Boss की था न हुता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है हां बुलंद ह कि एक सत्य रहेंगे लेकर यंजने आज कहा कि इक बिजय पी की सरकार बंटी है तो वो सब न्यमीत करेंगे इसा ही बाता कॉंग्रेस ने प्रदेश के सासन में हैं वाधा सत्ता पक्ष का है अभी समय हैं उनके बास दो महने का उनको वाधा पुरा करना चाहिए अगर उनहें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदोशन कर रहे हैं दाटे करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामन करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जिए रहेंगे जिए रहुए हैं समझ पारें आपर ब इस पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुँचे थे बीजेपी ने के लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनक्यामें यहां पर जो है सविदाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा कर्मचारी राइपूर में जुच चुके हैं यह सारे कर्मचारी अप्ती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा कर्मचारी 36 गड़ सरव विभागे सविदा कर्मचारी महसोम के बैनर तले अनिशित करिंद हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगाया जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को सिमरतंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरानचंदल भी पहुँच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता पिटिपक्ष निरान चंदेल का बड़ा बयान सामने है सविधा कर्म चारियों को नीमिठ करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा करमियों को नीमिठ कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे देख राहूल जेल भरू अंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजोस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सबही लोग को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की घृटार किया जा रहा है आपको किया यह क्या के लेकिन वारे हैं लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़ नहीं लिया जा रहा है। अब इस समय है उनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है। दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंद्रह हजार से जादा संख्या है। और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है। करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल रहे हैं उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं हो तब तक यह जुटे रहेंगे जी रहूर राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में संविदा कर्मी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद प करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदर्शन की तैयारी में हैं अब से विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तथ्यों के सा तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुरे तो राजेश राज हमारे सोगी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोट लाई जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नरान चंदिल भी आजपोचे जेल भरो आंदोलन का कि क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़स्विस्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आया है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमितिकरन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत कौने पास स लोग नरायन चंडेल जी ने आज कहा कि एगर बिजएपी की सरकार्व पनती है तो सुथ को ये मित करेंगे। क्याप लिपक्ष के वादय का स्वागत है धाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है क्या है अब ही समय उनके सब्सक्राइब कर दो मेने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीतिक घर की मांग बोले कर पूरे लोग भरदी बारिश में यहाँ पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल ब रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजर शाब जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहें हम समझ पारें आपर बड़ी स इस पूरे करम इस पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने के लिए हम ये देख पारे हैं कि बड़ी सुनके में यहाँ पर सवीदा करमें आगे बढ़ चुके हैं जेल बहुरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तौर पर ये आंदुलन क्यारुसो रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रापूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के ब हो चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दे आपको नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आयर सवीदा कर्म Their को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर بीजोपी सरकार बनी तो सवीदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने सब्सक्राइब कर दिया है कि हम अपने चुना खोसुना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और नीमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत है उसमें हम पूरे तत्थियों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे कि क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखिये रहो जेल भरो आंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ्तार करके राजिस्स विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह चो आप समाम लोगों को देख रहे इन सभी लोगों को ग्रिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है ग्रिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे कूंकि हए लेकिन हमा Conference कौई पास साल को होने कौये नहीं अथिकार को लेकिन लिया जा जा रहा हुआ प्रणतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अब इस समय है उनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे लिए दिश्य क्रुप से और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है ल सविधा करमी अब जेल बरा अंदोलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस रांदोलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहुँचे नहीं रहुँचे लिए निकल रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर जो है सविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुँच शुक्रिया आपका निमती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविधा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा करमचारी महासुम के बैन अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करमियों को नीमित कर दिया जाएगा, यह कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा करमियों के मंच से नराने चंदेल ने एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तक राजए श्राज और ये साठी जानकारी के साथ इस ख़बर पर हमारे साथ एक सर्थ लाय जुडएंगे राजश जिस तरीके से कॉंग्रिस शासन काल में पने देखा कि अ भी जेपी ने वादा कि से पहले वाजपा के शासन काल में be ऐसा यह वादा किया था 9000 आज प अच्छाइ में आमचारी है निकाल है और आप जुदैखों स्थाल को जो आश्थाई जैल बनाया गया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को धेखे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफतार किया जा रहा है। आपको क्या कहेंगे। प्रदर्शन कर रहे हैं एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपि की सरकार बनती है तो वो सब में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति के इमांग बोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यहां पूरे प्रदेश से 45,000 कर्मचारी लोग पहुंचे हुए और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बना उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थ हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैन अर्तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एस्मा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदेल भी पहुंच चुके हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विदान सभा का सत्र शुरू हो रहा है अठारा से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजश राज हमारे सोगी और जद जानकारी के साथ इस खबर पर हमारा साथ 119 जुड़ेंगे राजश जिस तरीके से कॉंगरेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि कि इससे पहले बाजपा कि शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था निरान चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आयringा है क्या कहेंगे एक जो नरायम चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या के वादे का स्वागत है परंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे हुए और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी सुंक्या में सम्विदा करमी आप जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुंक्या में यहां पर जो है सविदाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होग करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश रजिवर से सविदाकरि रैपूर में जुच चुके हैं यह सारे कर्मचारे अप्ते गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभाग ए सविदाकर चारी मुचीस ग तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतीपक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदेल ने 40 सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदेल ने एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाऊगो कमा पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाज़पा कि शासन काल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में करने करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्वीगत पौने पास को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्णा नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन्ट लेकर रहेंगे कि एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या के वादे का स्वागत है परनंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आ देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामि को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जिए रहेंगे राजर शाप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें यहां पर बड़ी संक्या में समीदा करमी अब जेल भर अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदिल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थम देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भ पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया का निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एस्मा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराणेимся देल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराणे चुन्देल ने ये ऐलान कर दिया है और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विदान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्व उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और जिद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाजपा के शासन काल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही देखे राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ्तार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबदार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला यह एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगट बीजेपी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी क्या था क्या क्या के वादे का स्वागत है परन्सु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समये उनके पास दो मेहने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाय उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थ हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एस्मा लगाए जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंडल ने हरताली सविदा करमियों के मंच से नराने चंडल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज्य जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ इक सोत लाइय जुड़ेंगे राजेश जिस तरी के से कॉंग्रेस शासन काल में विजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा कि शासनकाल में कॉंग्रेस ने ऐसा ही वादा किया था नरान चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या स्वरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अठिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीती करण जो राज जी सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो 10 दिल में कर लेंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्वीगत पौने पास सासन के द्वारा कोई भी निर्डा नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा यह कर बीज़ेपी की सरकार बंती है तो वह सबको नियमिति करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रे न भी किया था। इतनी बारिश में भीगते हूए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहा है। पूरे 36 गड़ के नारिया, हरे लिए जो 36 गड़ का प्रमुक्ते वहार है, अपने घरों में छोड़ करके, अपने समीदा करमचारियों के निमीती करण की इमान गोले कर, पूरे लोग भरी बारी इसमें, यह आपर पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको, आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं, दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको, देखिए आपको, जहां तक नजर आएगी आपको, तमाम लोग निकले हुए है, 15,000 से जादा संख्या है, और ये देखिए सामने गेट, ये तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है, लेकिन इन करमचारियों का कहना है, कि चाहे जो कारवाई हो जाए, संविधा जब तक खत्म नहीं होता, नियमिति करन नहीं होता, तब तक ये जुटे रहेंगे, जिरा हुए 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 हम समझ पारे हैं, आपर बड़ी स नहीं रहें, इस पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है, बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे, बीजेपी ने क्लिए, हम ये देख पा रहे हैं, कि बड़ी सुन कैमें, यहां पर सविधा करी में आगे बढ़ चुके हैं, जेल बरा अंदोलन के लिए, लेकिन सा सविधा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तियारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपुर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंधुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा कर्मचारी र और भढ़ गए हैं उनके आंधुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नियन चंदल भी पहुंच चुके हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदल ने ये एलान कर दिया है पूरी ताकत के साथ उठाएंगे राजेश राजा मारे criticisms और जानकारी के साथ इस खबर पर हमाले साथ 100 थी जुड़ेंगे देखा अब बीजेपी ने वादा कि इस से पहले भाजपा कि शासनकाल में इस भी ऐसाई वादा कि था नराने संदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या क्या स्वरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्व स्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रिपदार किया जारा उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमितिकरन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दील में कर देंगे करके बोला गया लेकिन हमारा और विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमितिकरन लेकर रहे परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय हुनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें डटे लिए पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और सबको गिरफतार करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जिए रहुए हैं राजेश आप जिस त पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम ये देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहाँ पर जो है सविधाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेलबरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी दे अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवा रैपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुच च चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा करमचारी महासुम के बैनर तले अनुशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भ बयान सामने आया सविधा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा करिमियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा करिमियों के मंच से नराने चंदेल ने यह एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजश से थिराजे और डिया ज़द उठाएंगे तो राजश टिसंद कर टीस जेञ पार अंदोलन का कि क्या ए सब्सक्राय का देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम ल संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीतिकरन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्त में नहीं था तो दस दिल में कर देख करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्वीकर पॉने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्णा नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करण लेकर लेंगे एक जो नारान चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपि की सरकार बंती है तो वो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉन्ग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे अब हम सत्ता पक्ष के सासन में है अभी समय है उनके बास दो मेहने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अग प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति कहन की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी सुंक्या में सम्विदा करमी आप जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदिल खुद पहुँचे थे कि वो समर् करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुंक्या में यहां पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह पाद नवा राइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासूं के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल करें आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गये हैं उनके आंदोलन को समर्तंदेने नेता चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करिमियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा करिमियों के मंच से नराने चंदेल ने यह एलान करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे करें तो राजेश राज हमारे सोगी और से जुड़ाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासंकार में बैकर में देखा बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासंकार में कोंग्रेस ने बिस我也 किंग कथा जेल भर आंदोलन की कि क्या क्या सुरूप है इस अंदूलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसम सर हमको गृबदार किया जारा उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आए हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया एक जो नराएं चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बाता कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहें कि लिपक्ष के वादे का सवागत है परनंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती कहण की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पंद्रह हजार से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर प कारें हम समझ पारें यहां पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुंचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलों में के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तथ्यों के सा इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और जद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा की अब बीज़ेपी ने वादा कि इसesse पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा आ ही वादा किया था नरान चंदिल भी आज प chlorineचे जेल भरो अंदोलन का क्या क्या सोरूप है इस आंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़िस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया लेकिन हमारा और विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर रहे है परनदु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीदते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें डटे लिए पूरे देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सविधा करमी अब जेल भरा अंदूलन के लिए लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदूलन ने दिख रहे हैं क्या नहीं रहुँचे लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदूलन क्या रूप लेता है जानकारी के बहुँच शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे है प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवा रैपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदूलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं अंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करंचारियों और भरग गये हैं उनके आंदोलन को सिमरतंदेने नेता प्रतिपक्ष निधान चंदेल भी पहुँच चूके हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये ऐलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे कि पूरे तो राजेश राज आमारे सोगी और स्यद्रेश जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में बेदेखा कि अब बीजेपी शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़स्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लेकिन हमारा विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोगों का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था वादे का स्वागत है परंदू फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो प्रमुक्ते वहार हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती करण की मांगो लेकर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए हैं लेकिन इन करमचारियों के कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिती करण नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे इस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संक्या में सम्विदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी करकरता भी इस अंदोलों में दिख रहे हैं क्या नहीं रहूं इस पूरे करम में बीजेपी के कारकरता नहीं है बल्कि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संक्या में यहाँ पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुकि बीजेपी का ये वादा है आप देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका पर ये उस आपका ये सारे करमचारी अप्ती गिरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे चोवन विभागों के सवविदा करमचारी महासीं के बैनर टले अनिशीट करिन हड़ताल कर रहे हैं आपका ये जाने के बाद करमचारी और भढ़ग गए हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूर् अ ज्युकां कि चत्यों के साथ 가서 कंग्रिस शासंकाल में देख अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाच्पा के शासंकाल में कांग्रिस यह जो ने आध नाने चंदल भी आज पोचे जेल भरो आंदोलन का कि क्या स्वरूप है इस आदूलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफतार करके राज़स्विस्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है गरिफतार किया जा रहा हैं आपको क्या कहेंगे रहेंगे रहेंगे इन नियमय करन्ट लेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंगरेस ने भी किया था क्या केfredsk x वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अब ही समय हैं उंके पास दो महने का उंको वादा पूरा करना चाहिए अगर उपिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीयों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुए रहें लिकुल राज़े शाब जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं ह नहीं रहुए इस पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुँचे थे बीजेपी ने नहीं होगा कि राज़े पार किया बढ़ी सुनके मेरे यहां पर सविदा करमे आगे बढ़ चुके हैं जेल बहुरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है आप देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्यारुस रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सवीदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवा राइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सवीदा करमचारी राइपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सवीदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सवीदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं नेता प्रती प्रक्षी न्यान चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सवीदा करमचारी ओ को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है कि हम अपने चुना घुसुना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्थियों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे बढ़े तो राजे श्राज हमारी सभी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 200 लाई जुड़ेंगे राजे जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में इन देखा कि अब बी जेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासन काल में कॉंग्रेस ने विए a-स कि क्या क्या सुरूप है सांदूलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ्तार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें समाम जो को देख रहे हैं इन सभी लोग को गरिफ्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संक्या महिलाओ की और जोगी संक्यार को आपको क्या नहीं लेकिन अमारा विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिती करन ले करेंगे एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था लिपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सथ्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सथ्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सथ्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जी जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीयों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहेंगे जी रहा हुए जो राजश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं यहां पर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदूलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदूलन में लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदूलन क्यारूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे औ अनिशित काली नहरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भढ़क गए हैं उनके आंदोलन को समरतंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारीयों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुरे तो राजेश राज हमारे सव div की और सद्यानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एकसा तलाई जुडेंगे राजेश जिस तरीके से क्वांग्रेस शासनकालां में संबुए गरिफतार किया रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है गरिफतार किया l宗 किया लुक्त किया रही है क्योंकि हम अपने अदिकार को यहाँ लेने के लिए आए हैं है o लेकिन अमट साल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निडर्ण नहीं लिया जा रहा है। शोड़े ये फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होस्ली और दटे रहेंगे यह नियमिति करन् करन ले कर लेंगे एक जो नरायनच चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने महीं किया था हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति कर्म की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें या पर पूरे प्रदेश से 45,000 कर्मचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बना जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी सं नहीं रहा हैं इस पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम ये देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सविदा करमें आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं ये स अंदुलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और से जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोट लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में भी जेपी ने वादा कि इससे पहले था नराने चन्दिल भी आज पहुचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखे राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तोता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़से विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और लेकिन विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निर्ण नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमिति करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्तर पक्ष के सासन में है वादा सत्तर पक्ष का है अभी समय हुनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल जारा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी रहुट राजर शाब जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहें हम समझ पारें हैं आपर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन दे लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभा तो बड़ी खाबर इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रती परक्ष नलाना चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर BJP सरकार बनी तो सविदा करमियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाग भोस्णा पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमेद करेंगे और आज कल से हमारी विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत है उसमें हम पूरे तत्थियों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे कि क्या सुरूप है इस आंदूलन की देखिए राहूल जेल भरो आंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ्तार करके राजस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भर क्या रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है घरफ्तार किया जा रहा है कोई उसमें की संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आए हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अज विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सा सब्सक्राइब करेंगे एक जो नारायन चंडेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बंती है तो वह सबको नियमित करेंगे एसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जी जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहूं राजर शाब जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं यहां पर बड़ी संक्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संक्या में यहां पर जो है संविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क जेल भरने के लिए निकलेंगे और अंदोलन में सामिल होने के लिए अंदोलन पर इसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भरक गये हैं उनके आंदोलन को सुमर्तन देने ने नेता प्रतिपक शंत्र लान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफतार करके राज़स्विस्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समामों को देख रहे हैं इन सभी лोगों को गरफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संक्या महिलाओ की है गरफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे कि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा अज विकर्ट कौने पास सौल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्डा नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंटी है तो वो सबको नियमिति करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने किया था क्या कहेंकि विपक्ष के वादे का स्वागत है प्रन तु फीर हाल हम सत्ता पक्ष के सासण में हैं अब है समय हुनके पास दो मेने का उनको वादा पुरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जी उसमे रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी राहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बीजेपी के कारिकरता नहीं है बल्कि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बड़ी सुनके में यहां पर जो है सविदाकर्मी आगे बढ़ चुके हैं जेल बड़ा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा आप देखना आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका। आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भढग गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष नराने चंदेल भी पहुंच चुके हैं। हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने एलान कर दिया है। हमने कर्मचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे। और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है। 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे। चुछे तो राजेश राज अमारे सुगी और सद्ध जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुडेंगे। राजेश जिस तरीखे से कॉंग्रेस शासन काल में बने देखा कि बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाजपा के शासन कालन में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखे राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़से विस्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आए है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बो या जो नारायन चंदेल जी निए आज कहा कि एक बीजेपी की सरकार बंती है तो पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे लिए पूरे प्रदेश से 45,000 कर्मचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बना जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं आपर बड़ी स नहीं रहा हैं इस पूरे करम में बीजेपी के कार्यकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम ये देख पारे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल बर अंदुलन के लिए लेकिन साथ ह ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदुलन क्यारूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब दस हजार करमचारी जेल भरने के लिए यह सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासूम के बैनर तले अनिशित करिन्ध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भढ़ गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा सवईदा करेंगे अगर बीजेपे सरकार बनी तो सविदाकर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नाना चंदेल सवैताली सवईदा कर्मियों के मंझ से नाना चंदेल ने ये एलान कर दिया है कुछin करंम-चर्म-चारि भाईएं को आस्वस्त किया है tule कि कि हम अपने चुनाव घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है अठारा से एकिस जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज 1997 की और जो यंद जिव्ęd कारिके साथ इस ख़बर पर हमार इसको तहण जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंगरेस शासन काल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासन काल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पहुचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस स्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगो हैं इन सब्सक्राइब और गरिफतार किया लहा और सबसे बड़ी संख्या ही है ग्रफतार किया जा रहा है आपको क्या कहें उसमें कोई इस इंकोष की बात है क्यों कि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए हैं तो दो लेकिन अमारा विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है हाँ बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे नियमिती करण लेकर लेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था तिंहें भीपक्ष के वादे का स्वागत है परणतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय हुँनके बास दो महने का उनको वादा पुरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना is इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुए रहेंगे जी रहुए तो राजर शाप जिस तरीके से तस्सूरे दिखा हम समझ पारे हैं यहां पर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदूलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदूलन में लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदूलन क्यारुस रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे औ अनिशित काली नहरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगाए जाने के बाद करमचारी और भरग गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारी ओको निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करमियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा करमियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोट लाई जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था तराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस अंदोलन की। देखे राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरिफ्तार करके राजिस्विस्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोग को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफ्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफ्तार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे कि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीतिकरन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल पे करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा अज़ विकत कौने पास सौल को होने को है लेकिन शाहसन के इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिती करन लेकर रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस व भी किया था क्या कि इतनी बारिष में भीकते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें ढटे लिए बीच magic में पूरे बीच्बार्श से जोंचार का प्रणुक्त वहार है अपने घरों में चोंड़ कर के पूरे लोग भरी बारिष में यहाँ पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है गिरफ्तार करके औस्थाई तोर पे जो जी जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस आंदोलों में दिख रहें हैं क्या नहीं रहें इस पूरे करण में बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सविदा कर्मी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्यारूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब दस हजार करमचारी जेल भरने के लिए चुवन विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तन देने नेता प्रतिपक्ष नरान च चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एल निम्यत करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुँले तो राजेश राज हमारे सोगी और जानकारी के साथ इसखबर पर हमारे साथ 100 लाइ जुढेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वահा किए इससे पहले बाजपा के शासन काल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नरान चंदिल भी आज पहुचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़िस स्थल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगो को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफ्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रफ्तार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे कियंकि हम अपने अधिकार को यहाँ लेने के लिए आए है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमितिकरन जो राज जितासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ इसको नियमित करेंगे ऐसा ही कांग्रेस नहीं किया था है क्या कॉष्ट में पारिश पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुचे हुए हैं और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख् हुए थे और सब को गिरफ्तार करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जिए रहूल राजर श पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहाँ पर सविधा कर्में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होग यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविधा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवा राइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी राइपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविधा करमचारी चुट इस गड़ सर्व विभागे सविधा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं पर एस्मा लगाए जाने के बाद करमचारी और भढ़क गए हैं उनके आंदोलन को समरतंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है, हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे यह बिट्यूरे तो राजश राज हमारे सोगी और दयानकारी के साथ इसक्रग पर के साथ और यह जूड़ेंगे ठीके से का इसमेर पर डूब रहो चुरू हो चुका है तूटा धरणासतल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और लेकिन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था लिपक्ष के वादे का स्वागत है परंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है। पर बड़ी संख्या में समीदा कर्मी आप जेल बहरा अंदोलन के लिए लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलन में दिख रहे हैं क्या। इस पूरे कर्म में बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे। बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर जो है सविदाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर अंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे हैं प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी दिर बाद नवाराइपूर के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा करमचारी चुटिस गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भढ़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे नेता परतिपक्श निलने चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खाबर इसजुडी बता दे हैं आपको नेता परतीपक्श निल्यका बड़ा बयान स्विदा करमचारी जो निमित करने अगर बीजेपी सरकार बनी तो सवीदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराणे चंदेल ने हरताली सवीदा कर्मियों के मंच से नराणे चंदेल ने यह एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे जिए तो राजेश राज आमरे सोगी और ज़िदनकारी के साथ इस ख़बर पर हमारे साथ 100 लाइब जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बी जेपी ने वाधा कि इस्से पहले बाजपा की में कॉंग्रेस ने वाधा किया था दरान निहें को बना गया है उसमें भरा जा रहा है। तो दस दिल में करने करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है हां बुलंद है डटे रहेंग के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती घर की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बन जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी नहीं रहूँ इस पूरे करम बेज़ेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी संक्या में यहां पर सविधा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बार अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी चुटिसगर सर्विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर दले अनीशित करिंध हर्ताल करें आंदोलन पर एसमा लगाया जाने के बाद करमचारी और भढग गए हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजश के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक स्सोदह लाय जुड़ेंगे राजश जिस तरीकह से कॉंग्रेस शासंकाल के बहुने वादा कि पहले महाड़न शासंकाल में कॉंग्रेस निभी ऐसा ही वादा किया था कि क्या क्या सुरूप है इस कि देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको ग्रफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं लोग को सब्सक्राइब कर लाओं कि और को सब्सक्राइब फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिती करन्ट ले करनेंगे एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंगरेस ने मादा वश्मीदा करना चाहिए अगर फिर से स्था में आना है और पूरे और हरेली जो 36 जड़ा प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरदी बारी इसमें या आप पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बन जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी सं नहीं रहा हैं इस पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने कलिए हम ये देख पा रहे हैं कि बड़ी संविदा करमे आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है आप देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदुलन क्या रूट सो रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा करमचारी रायपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती ग्रिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महसुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एस्मा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भढ़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तुरे तराजेश राज हमारे सोगी और शेडर जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 वाँ जुडेंगे बैद यह डिधो तरीके से कोंग्रेस शासन कार्ण में अश्चे वादाय कि अपर नियन चंदिल भी आजप पोक् refuge आंदोलन का कि ऑब पर ङृậ連 C देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफतार करके राज़से विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो है क्योंकि हमारा एक सूत्री मांग है निमीती करण जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दद दील पे करने करके बोला गया था लेकिन हमारा वीकर कौने पास साल को होने को है लेकिन शासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहाए अरे तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे इस वादे के लिपक्ष के वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे 36 गड़ के नारिया हारेली जो 36 गड़ का प्रमुक्ते वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरदी बारिश में या पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहें हम समझ पारें हैं आपर बड़ी संख्या में सम्विदा करमी अब जेल बरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं यहाँ पर सवीदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदोलों के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्र बढ़ेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सवीदा करमचारी राइपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती ग्रिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सवीदा करमचारी शुतिस गड़ सर्व विभागे सवीदा कर कर्मचारी महासुम के बैनरतले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदेल भी पहुंच चुके हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नरान चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नरान चंदेल ने एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे आप से तराजेश राजंकारी के साथ इस खबर पर एक सोटलाईज जुड़ेंगे तराजेश जिस तरिके से भी-छीक्या के विविस्पारि श Неकलमे की देखिए भल जेलबरदो का है तूटश अधर नसल से यह तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़से विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और सबसे लेकिन हमारा वीकर्ट पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी रहेंगे जी रहेंगे राजर शाब जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहें हम समझ पारें यहाँ पर बड़ी संक्या में सम्विदा करमी अब जेल भरा अंदूलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारिकरता भी इस अंदूलन में दिखना हैं क्या हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संक्या में यहाँ पर सविधा करी में आगे बढ़ चुक हैं जेल भरां अंदूलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्यारूस रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवा राइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा करमचारी राइपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गृफदारी देने के लिए निकलेंगे चवण विभागों के सविदा करमचारी चुट्पिस गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैन अरतले अनिशित करिन हरताल कर रहे हैं परयानदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भढ़ग गई है उनके आंदोलन का सिम्रतन देने ने नेता प्रतिपक्ष निर्णन्यंचंदल का बड़ा बयान सामने आया सवीधा कर्मचार्यों को निमित करने का उन्होंने वादा किया अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने यह एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज आए और त्यूंद चानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक साथ लाई जुडएंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन कालू में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाजपा कि शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या स्वरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है गरिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गरिफतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करण जो राज ये टासन के दोरा जब सत्ता में नहीं था तो दशनील में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा अज विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के दोरा कोई भी निर्डे नहीं लिया जा रहा यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन्ट ले करने एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर् से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहूर राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं आपर बड़ी संक्या में सम्विदा करमी अब जेल भर कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम ये देख पारे हैं कि बड़ी संक्या में यहां पर जो है सवीदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सवीदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से शुवन विभागों के सवीदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सवीदा करमचारी महासुम के बैनरतले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गये हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सवीदा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सवीदा करमियों को निमित क कर दिया जाएगा यह कहा है नरान चंदल ने हरताली सवीदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने यह एलान कर दिया है कि करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सवा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सवा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्थियों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे च्योंत राजेश राज हमारे सयोगे और Зап से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ़तार करके देख सबसे मोगों hi поэтому है आप सबीजी को एक साथ किया रहा है महिलाओ की है एक घ्रीवतार की ओर जा रहा है में को क्या इसमें सब्सक्री नहीं लेकिन हमारा विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ण नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुए रहें जी रहुए रहुए तो राजे शाप जिस तरीके से तस्वीरे क्रिक रहें क्या झी वे जी इस पूरे कर्म में बीजब पी के कारीकरता नहीं है बल्कि सिर्फ सपोर्ट करनें पहुचे थे बीजेपी ने कलिए हम यह देख पारे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सविधा कर्मी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविधा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविधा कर्मचारी राइपूर में जुट चुके हैं ये सारे कर्मचारी अपती ग्रिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा कर्मचारी 36 गड़ सर विभागे सविधा कर्मचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता पृतिपक्ष नुराण चंदेल भी पहुँच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नुराण चंदेल का बड़ा बयान सामें आया सविधा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज आमारे सोगी और जद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही बादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदुलन का कि क्या क्या सुरूप है इस आंदुलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदुलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस स्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए हैं क्योंकि हमारा एक छूपरी मांग है निमिती करन जो आज ये तासन के द्वारे जब सत्ता में नहीं था तो धनील पास साल को होने को है लेकिन शहुआ तो आप लोग का अंदोलन क्या कहें एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था लीपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्तपक्ष के सासन में हैं वादा सत्तपक्ष का है अभी समय उनके बास दो मेहने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्त में आना है बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रह यहां हरेली जो 36 जड़ा प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरदी बारी इसमें यहां पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बना जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी सं नहीं रहूल इस पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुँचे थे बीजेपी ने कलिए हम ये देख पारें कि बड़ी संके मेरे यहां पर सवेदा कर्में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही य पी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रायपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदेने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भ अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करमियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा करमियों के मंच से नरान चंदल ने यह एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विदान सभा का सत्र सुरू हो रहा है अठारा से इकिस जुलाई के बीच में 36 गड़ विदान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पॉरे तो राजेश राज हमारे सवकी और जद्यानकारी के साथ छबर पर呀 एक सत्र अलाए जुड़ेंगे राजेश जिस तरहाट से कोंग्रिस शासनकाल में पूरे अमें देखा किगे और बीजेपी घृसनल से यह तमाम करमचार taş और आप जो देख रहे हैं दरस्ल इनको गरफतार करके राजोलस विस्तार को जो आ ct गरफतार करे करकरIT है उसमें बढ़ जा रहा है और यह जो आप समाद E इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रिफतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सा और ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे नियमिती करन लेकर लेंगे एक जो नारायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें डटे हुए पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंदरह हजार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंदरह हजार करमचारी इस रैली म नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में संविधा कर्मियाब जेल भरा अंदरों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंद करता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का य अगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे हैं प्रदेश के सविधा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं विभागों के सविधा कर्मचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एस्मा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गये हैं उनके आंदोलन को समर्तन्देने नेताप्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं तो बड़ी खबार इससे जूरी बढ़ादे आपको नेताप्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और से जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोट लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा देखिए राहूल जेल भरो आंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ्तार करके राजसल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफ्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफ्तार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे कि आपने अधिकार को यहां लेने के लिए हैं क्योंकि हमारा एक शुत्री मांग है निमितिकरन जो राज ये तासन के दोरा जब शत्त में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत कौने पास सौल को होने को है लेकिन साथन के दौरा कोई भी अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन्ट लेकर रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब को नियमिति करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने ही किया था क्या कह के वी पक्ष के वादे का स्वागत है पुरे प्रदेश के नारिया लोग पहुंशे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट य आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जिरा हुए राजर शाब जिस तरीके से तस्वीरे दिखा र लेकिन चुकि यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदूलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहुँचे तो क्या बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुँचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सविधा कर्में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदूलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदूलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश बर से सविदा करमचारी रहापूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्विभागे सविदा करमचारी महासूं के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एस्मा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदेल भी पहुंच चुके हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नरान चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे कि प्यूरे तुरी तो राजेश राज राज और इस बाज़े के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाइश जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो आंदोलन का कि क्या सुरूप है इस आंदोलन की उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों देख रहे हैं इन सभी लोग को ग्रिफतार किया रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफतार किया रहा है आप को क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला ग कि दिलेंगे जो नाराम चंदल जी ने आज कहा की बजएपैस सरकार पंति है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था है क्या कहेंगा इसा लिपक्श के वादे का स्वागत है परनंतु फिर हाल हम सब्तर क्षिए I सबिए है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारीश में यहां पूरे प्रदेश से पंद्रह हजार से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पर जो जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी रहो राजश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें यहां पर बड़ी संविधा करमी अब जेल भरा अंदूलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदूलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहूं इस पूरे करम में बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदूलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदूलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविधा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा करमचारी महासुम के बैन आगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिये जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और से जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाइज जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासन काल में कॉंग्रेस ने अब ऐसा ही तels यह तमाम करम्चारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं धर दर्सल को गिर्फ्तार करके राजयोस्वस्तार को जो ऑस granular जेल बनाया गए उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों देख रहे हैं इन सब ही लोगों बात यह थारा है और सबसे बड़ी स लेकिन आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले रहेंगे नियमिती करन लेकर रहेंगे एक जो नारायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब को नियमित करेंगे कि ऐसा ही बादा काौग्रेस न भी किया था किया यहा कैंगे कि निपक्छ के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के साथन में हैं लादा सथ है अभी समय उनके बास नने का उनको वादा पूरकरों करना चाहिए अगर उन्हें पुरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुचे हुए हैं। प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुचे हैं। प्रदेश के से 45,000 करमचारी लोग पहुचे हैं। प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं। अब से थोड़ी देर बाद नवारायपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे। और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं। ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे। 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं। आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भढग गए हैं। उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं। तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया। सविदा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है। बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा। के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सथ उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज यहांटनी एसाथ लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में ने बिजेप्पी लेमी वादा किसे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस को तुन प्हूंच का क्या पें जेल और अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया लेकिन हमारा अज विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर ले एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे लिपक्ष के वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अब इस समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे है डटे हुए पूरे 36 गड़ के नारिया हरे लिए 36 गड़ का प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती कहण की मांगो लेकर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आपर पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुचे हुए है लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों के कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिती करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में समीदा कर्मियाब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सवीदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सवीदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी सवीदा करमचारी महासियों के बैन अर्तले अनिशित काली नहरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सवीदा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सवीदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सवीदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चले तो राजेश राज हमारे सोगी और की तおおज़ेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि आप बीजेपी ने वादा कि इस से पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रस ने भी ऐसा ही वादा कि आ particular ने चंद्र औ्सल नसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको ग्रफतार करके राजिश्वस national को जो अस्थाई जेल बनाय गया है उस्में भरा जा रहा रहा है और यह जो आप तमाम लोगों को एख रहे हैं इन सभी लोगों दोरा कोई बी निहां दोलन क्या कहेंगे होसले भुलंद है टटे रहेंगे नियमितिकरन लेकर लेकर लेंगे एक जो नारायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे इस वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे 36 गड़ के नारिया हरे ली जो 36 गड़ का प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती कहण की मान गोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यहाँ पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीयों के कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिती करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे इस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संक्या में सम्विदा करमी आप जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं पर जो है सवीदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तौर पर ये आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी ले बहुत शुक्र बढ़ेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सवीदा करमचारी रापूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे चुवन विभागों के सवीदा करमचारी चुट्टिस गड़ सर्व विभाग बता दें आपको नेता प्रतिप्रक्ष निराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है निराने चंदेल ने हरताली सवि जैल करेंगे करेंगे का और निमस्मेंध करेंगे और आज कर से हमारी सभाखा का शत्र सुरू हो रहा है ह। 18 सी 21 जुलाई के बीच में 36 गड़으ां सभा का माशय्फ क अब हम पूरे तत्यों के साथ तरकों गुस्ट इनकी मांंगूं पूरी ताकत के साथ उठाएं गेो तो है कि prolis राजेक शुन expect गी और रे सकुष्ण कारी ट attempted इस खबर पर हमारे अच्श साहर Conc recht और जुड़ेंगे देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबदार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला दम फ'... नारायं चंडेल जी ने आज कहाँ कि एकर बीजेपि की सरकार बक्रति है तो शेप को नियमित करेंगे ऐसा लिपक्ष के वादे का स्वागत है पर फिर हाल हम सथ्ता पक्ष के सासन में नाड़ा सथा वहार हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पंद्रह हजार से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर प हैं हम समझ पारें यहां पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुंचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलों में दिख बीजेपी ने कलिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे हैं प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी दिर बाद नवार करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को से मरतंदेने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके ह अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करमियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा करमियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को अस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विदान सभा का सत्र शुरू हो रहा है अठारा से इकिस जुलाई के बीच में 36 गड़ विदान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुले तो राजेष राज हमारे सोगीय और जदना कारी के साथ इस ख़बर पर हमारे साथ एकुसवत लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में में थेकह कई अब बीजेपी ने वाड़ा की इससे पहले बाज़पके शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखे राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरिफ्तार करके राज Joisvittal को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रेफपतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाव की घ्रफपतार किया जा रहा है आपको किया कहेंगे वह है। इसमें कोई सभी संखोज की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आए हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमितिकरण जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो ददील में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है एक साथ डटे रहेंगे नियमिती करन्ट लेकर रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फीर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जी उसमे रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी राहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुन के में यहां पर सवीदा कर्मिया आगे बढ़ चुके हैं जेल बोरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना ह आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनुशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है आगे सविदा करमचारी महासुम के बैन अरतले अनुशित काली नहरताल कर रहे है आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गये हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दे आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करमियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने यह एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे की सिर्ले तो राजे श्राज हमारे सोगी और से जानकारी के साथ इस ख़बर पर हमारे साथ एक सॉचन काल में और वहें राजेश इस तरीका से कॉंग्रेस साथ निसम्त्राइं weary कि एस पहले पर आंदोला की कि क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो आंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्स recurve स्फल को जो आस就ाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे क्पइब कोई संकोफ की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को का लेणे लिए कै隨 iç listening आप लोग का एंगे एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्श ही लोग पहुंशे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गे उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं यहाँ पर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर् करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहाँ पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदर्शन की तैयारी में हैं अब से विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुना घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुल्यर तो राजश राज राज से राज यस सभर पर हमारे साथ संक लाई जुडेंगे राजश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में इमने देखा कि बीजेपी ने वादा कि पहले भाजपा के शासनकाल में कोंग्रेस ने खैसा Souध य वादा कि था, दरान चंदिल भ से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको ग्रफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रफटार किया जा रहा है औ लेकिन हमारा विगत पॉने पास साल को होने को है लेकिन साथ के दौरा कोई भी निड़न लिया जा रहा है एक जोग नरान चंदेल जी नाज कहा कि बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे इस वादे के लिपक्ष के वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे 36 गड़ के नारिया हारेली जो 36 गड़ का प्रमुक्ते वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरदी बारिश में या पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वह समरतन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अन्दूलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहूँ इस पूरे कर्म में बीजेपी के कार्यकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सविदा कर्मि आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्यारूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सवीदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सवीदा करमचारी राइपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा कर्मचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा कर्मचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे साथ इस और जोड़ाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीका से कॉंग्रेस शासिनकाल में में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि शासिनकाल में कोंग्रेस यह लाका की था निरान चंदिल जैल भरो अंदोलन का कि क्या है पैसा अंदूलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है गरफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गृबदार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर लेंगे करके बोला ग नियमिति करेंगे एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा की अगर बीजे पी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था उसपांत में सवागत फिर हालहम सपक्ष के सहसं में हैं वादा सस्तन है अभी समयने बास दो महने का उनक इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीती कर्मचारी की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यह आप पूरे प्रदेश से 45,000 कर्मचारी लोग पहुंचे हुए और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बना उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थ हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश खुबर से सव विभागों के सविदा कर्मचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगाए जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदुलन को समर्तंदेने नेता प्रतिपक्ष नरान करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने यह एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तक राजेश राज अमारे सवकी और जद्यांकारी के साथ इस खबर पर हमारे सब्सक्राम लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शाहसन काल में भी जेपी ने वादा कि अवादा था निना छंदिल में आच पूंचे जेलभर आंद्यूलन का कि क्या शेक्तारी निकल चुके हैं और आप जु देख रहे हैं दरनों को इनको ग्रफ़तार करके राजस्विस्त्थ हल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरजा जारहा है और यह आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिप्तार किया रहा है और सबसे बड़ी संक्या महिलाओं कीegenी हैं ग्रिफतार किया जा रहा आपки क्या कि पैँके वहां किह थीट हमारा को यहां लेने की लिये हैं कि Venus लेकिन हमारा विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिने फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है तो नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्तापक्ष के सासन में है वादा सत्तापक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। जार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे इस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा करमी आप जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदिल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी यहां पर सविधाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्र देखनेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रापूर में जुच चुके हैं यह सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविधा करमचारी चुट्थीज गड़ सर्व अब इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रती परक्ष निकले चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविधा करमचारी ओको निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा करिमियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है निकले चु अब निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सवा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सवा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और जद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वाद तुम्यवारा उस्टार के विव नहता हैं। जोराज जी तासन के दुआरा जब सत्ता में नहीं थैं तो दस दील में कर लेंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा एक विगत पूने पास सॉल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निर्डे नहीं लिया जा रहा है कुरिये अब लोग कांद लिए एक साथ टैंगे दीकर लेकर लेगे लेंगे इसा ही बाधा कांगरेस्स ने भी किया था है क्या के वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल अम स्था पक्ष के सासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संक्या में सम्विदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं आपर जो है सवीदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्र लेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सवीदा करमचारी रापूर पूर्य में जुचुके हैं यशारे करमचारी अपती गृफ्तारी देने के मिरें लिए निकलें गे बता दें आपको नेता प्रतिप्रक्ष निराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है निराने चंदेल ने हरताली सवि करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तथ्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो निले तो राजेश राज हमारे स्वगी और सद्र इनकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सवत वड़ाइब जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रस शासंकाल में इंपेखा कि अब bjp ने वादा कि इससे पहले भाजपाकि शासंकाल में कॉंग्रस ने भी ऐसा ही वादा किया था द्रानेश छंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंड़ोन का किया स कृष़रूप है इस अंड़ोन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है, गरिपतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे? सर हमको कुई गरिफतार किया जा रहा है मुद्द है कोई संकोच की बात नहीं है के हमेंक हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं पिर भी आप लोग का अंदोलन कैसे साथ बूलंद को नियमेद रहेंगे याइक जो नारायन चंदेल जी ने आज कहा और वीजेपी की सरकार बनती है तो सबको नियमेद करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं आपर बड़ी सुंख्या में सम्विदा करमी अब जेल भरा अंदूलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरणचंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदूलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहुँचे ने क्या बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने क्या हैं यहाँ पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदूलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदूलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुच शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैन उन्हों ने वादा किया है अगर बिजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दियायगा. ये कहा है, निराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से निरान चंदेल ने एलान कर दिया है. पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे ओ चोड़े तो राजेश राज में और सवकी और जानकारी यह साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाए जूड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या सुरूप है इस अंदोलन की उसमें भरा जा रहा है और यह झो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गृफ़तार किया जा रहा हैं और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गृफ़तार किया जा रहा है अपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया लेकिन हमारा आज वीकर्ट पास सॉल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले भुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर लेंग एक जो नम चंडेल जी ने आज कहा कि है अगर बीज्य पी की सरकार बंती है तो सब को नीमित करेंगे ऐसा ही बाता कॉंग्रेस ने भी किया था है पर है वादा सत्त पक्ष का है अभी समय हैं उनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे हुए पूरे 36 गड़ के नारिया हरे लिए 36 गड़ का प्रमुक्त वहार ह अपने समीदा करमचारियों के निमीती करण की मान गोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यहाँ पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बन जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी नहीं रहूं इस पूरे करम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम ये देख पा रहे हैं कि बड़ी संविधा कर्में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होग अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवा रैपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रैपूर में जुच च चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल करें आंदुलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क सामने आया सविधा करमचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा करमचारी महासियों को निमित कर दिया है अज़ कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज आमारे सोगी और जुदे जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथлуч्द लाई जुडएंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन्काल में देखा कि अब भीねड़ा की से पहले बासपा की शासन्काल में कॉंग्रेस यह बास दॉन जेलब ह Совरू आंद पर नशल से ये तमाम कर्मचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गर्फтоящटार करके राजय इस्वस्ताल को जो आस्थाई जेल बनाया गया घ्रीफतार हिए और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफ्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफ्तार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आए हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमितिकरन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला कहा था लेकिन हमारा अज विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमितिकरन ल स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें पूरे प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीती करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है पंद्रह हजार से ज़्यादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी रहुए रहेंगे जी रहुए तो राजे शाप जिस तरीके से तस्विरे दिखा र तब इस अंदोलन में दिख रहें हैं क्या नहीं रहुए इस पूरे करम इस पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संके में यहां पर जो है सविधा कर्मी को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे हैं प्रदेश के सविधा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा कर्मचारी राइपूर में जुच चुके हैं यह सारे कर्मचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविधा कर्मचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविधा कर्मचारी महासुम के बैनर तले अनिशित क जोड़ी बतादें आपको नेता प्रीप्रख्ष नीयान चंदेल का बड़ा बयान सामने आया और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे कि जुने तो राजेश राज हमारे सोत्की और सद्र जानकारीर दोना हमारे साथ इस साथ इक स्वत जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस का मुने ने निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ़तार कर के राचुस्राइब्स्थाल को जो और स्थाई जेल बनाया गया ए उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रिफतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज जी तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अज विगत कौने पास साल को होने को है लेकिन सा और ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे नियमिती करन लेकर लेंगे एक जो नारायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहें डटे हुए पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए हैं जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे औ और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थ हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एस्मा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदेल भी पहुँच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दे आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारी और नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नराने चंडेल ने हरताली सविदा करमियों के मंच से नराने चंडेल ने एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे कि चुरे तो राजेश खबर पर हमारे साथ इक सो लाई जुड़ेंगे राजेश ब्सक्राइब में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा कि शासनकाल में कॉंग्रेस ये ऐसा ही वादा किया था निरान्न चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या क्या सरूप ये इसा आंदोलन की और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गृपतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला ग अगर बेंगे लिए लेंगे जो कि नारांप चंदेल जी किए सरकार बंपती है तो सब नियमित करेंगे एसा ही बादा में अभी समय उनके बास दौ महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फीर से सत्ता में आना है इक दो दिखते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीती घर की मांग बोलेकर पूरे लोग भरी बारी इसमें यहां पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुचे हुए हैं और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जना दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंदरा हजार से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंदरा हज़ार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल ज दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं यहां पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंद पर चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासियों के बैन आपको नेता प्रतिप्रक्ष निराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है निराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मि और निम्यत करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तथ्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे इसोगी और जो दे जनकारी के साथ तिसकार पर हमारे सथ 100 घुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कोंगर्स शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमितिकरन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्वीगत पौन जो नरायम चंडेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बनती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बाता कॉंग्रेस के वादे का सवागत है प्रतिके आल हम सथापक्ष के सासन में है वादा सथा अभी समय के बास दो महने क идए उनको वादा कर्मचारियों के निमीति कहण की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से 45,000 कर्मचारी लोग पहुचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आ आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 कर्मचारी इस रैली में शामिल तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में समीदा कर्मियाब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पह पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सवीदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सवीदा करमचारी अब हला बोल प्रदर्शन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी दिर सवीदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सवीदा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गये हैं उनके आंदोलन को समर्तंदेने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच च अगर बीजेपी सरकार बनी तो सवीदा करमियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नरान चंदल ने हरताली सवीदा करमियों के मंच से नरान चंदल ने एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और ज़िद जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाइव जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कांग्रेस ने आसा ही असल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है गरिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो ददीन में करने के करके बो पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीती कर्मचारी की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुचे हुए हैं और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जना दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंदरह हजार से जादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंदरह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बना पारें यहां पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल बहरा अंदुलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदिल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदुलन में दिख रहे हैं लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे है प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे औ इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गृफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैन दादे आपको नेताप्रती परक्ष न्रायने चंडेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया अगर मेंक। तो न्रायने चंडेल न्रायने मन्छो ट जैब यह जогला करता सविदा करनेयों और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज यहां सर खबार पर हमारे तर्च गाले थे जुड़ेंगे राजेश जिस तर 이상 से कॉंग्रेस सब्सक्राइब और सब्सक्राइब सुप बाधम कि सब्सक्राइब अदेखा। देखिए राहोल जेल भरो अंदोलन शुका हैं तूता धरनासल से यह तमाम करमचारि हैं निकल ग्रिफतार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्य कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा विगत पौने पास स को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्णा नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बंती है त सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे लिपक्ष के वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्ह कि इमान बोलेकर पूरे लोग भरी बारी उसमें यहां पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक यह जुटे रहें जिए रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भर अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुंचे थे कि वह समर्थ हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलों क् करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे आँडोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश को भर से सविदा करमचारी राएपुर अंदुलॉनको सिमर्तन देने नेताप्रतिप्रक्षी निमित करने एक उन्हों ने वाधा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये काहा है नर्ण चन्दलने के मंच से नर्ण चन्दलने कर दिया है कि हम अपने चुनाई गोशना पत्र में इनकी मांगव को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारे विजान सभा का सत्र शुरू रहा जोलाई 18 सी 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगा पूति तो राजेष राज अमरेश होगी और जीद ज्याश्य आनकारी के साथ इस खबर पर वाहुर वहां साथ 100 लाइ जुड़ेंगे राजेष जिस प्रियस्तल से ये तंमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दर firmlyनको घरफटार करके राजोस्तल को डियल बनाए गया है उसमें भरा जा रहा है है और यह जो आप सिमाम दस दिन में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्वीकर पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ वीकुक के वादे का सुआगत है परनतु फीरहाल हम सत्ता पक्ष के सासन में है वादा सत्ता सथी फक्ष का है अभी शिसमय उनके पास दो महने का उनको वादा कुरा करना चाहिए अगर उन्हें पर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते भी आप लोग परदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति कर्म की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुचे हुए हैं और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जना दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंद्रह हजार से ज़्यादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा करमी आप जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन के लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदो करमचारी जेल भरने के लिए जीनें कि निकलेंगे और अंदोलन में शामील होने के लिए सवया करमचारी रैपुर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपनी ग्रिफ Τइस गडर्ट सःफ करिंद कर रहे। अन्दुलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भढग गये हैं। उनके आन्दुलन को समर्थंदे ने नेता पृतिपक्ष नीमित करने का उंहोंने वादा किया है। बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज आमारे सोगी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुडेंगे कि ये तो राजेश जिस तरीके से कंग्रेस शासनकाल में थे देखा कि आप बीजेपी ने वणादा की शासनकाल में कंग्रेस ने ईसा ये वादा किया था नरानी चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या स्वरूप है इस अंदोलन की? जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रह रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये तासन के द्वारा आप लोग का अंधोलन क्या कहेंंगे होसले पुलंफ है धले रहेंगे एक साथ ट्टी रहेंगे बीदेक्न लेकर रहेंगे ये जो नारायायं चण्देल जी है तो सबको नियमित करेंगी ऐसा ही बाता। प्रदेश के वादे का स्वागत है पर अब ही समय है उनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फीर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15 हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल उसमें रख पारें यहां पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल भरा अंदोलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदिल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलन में दिख रहे हैं क्य हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है समीदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस अंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सवेदा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतीपक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एरान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे श्यूरे तो राजेश राज ने अश्यूकी और शिद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 उलाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाटपके शासनकाल में कॉंग्रिस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस स्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संक्या महिलाओं की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गृबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया थ लेकिन हमारा अज भीकर पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन लेकर लें संतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे 36 गड़ के प्रमुक्ते वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति कहन की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यहां पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिख गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके आस्थाई तोर पे जो जी जी उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों के कहना है कि चाहे जो कारवाई हो लेकिन चुक्ति यहांपर बीजेपी ने काहा था नेयराजचन दिल खुद पहुचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदुलान में दिख रहा है क्या पूरे कार्यम में बीजेपी के कार्यकरता नहीं है बलकि सिर्फ सप्पोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुन कैमें यहां पर सविदा कर्यमें आगे बढ़ चुके हैं जेल बरू अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इ आगे सविदा करमचारी महासियों के बैन अरतले अनिशित काली नहरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगाए जाने के बाद करमचारी और भड़क गये हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारी को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है देने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओं घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी विदान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्व उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुले तो राजश राज आफ मार इसोगी और सद्रे जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 आफ्य जुड़ेंगे राजश जिस तरीकेस से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाज़पके शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दील में कर लेंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्विकत पॉने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़ा नहीं लिया जारा अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे ऑसले रहेंगे और यह नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि वीजेपी की सरकार बंत में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे लिए पूरे 36 गड़ के नारिया हरे लिए 36 गड़ का प्रमुक्ते वहार हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती करन की मांगो लेकर पूरे लोग भरी बारिश में यह आप पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दि करके आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए समीदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी राहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में समीदा कर्मियाब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन चुकि यहां पर बीजेप कि पूरेकरम में बीजेपी के करिकर्ता नहीं है बलकि सिफ करने पहुंचे थे हम यह थे बेश्ण कैमें यहां पर जो है सवीदा कर्मिया आगे बढ़ छुके हैं जेल परांदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गर सर विभागे सविदा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नलिन चंदल भी पहुँच चुके हैं पढ़ी ख़बार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नलिन चंदेल का बड़ा भयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजै छिरार इस खबर पर हमारे साथ एक सो लाए जुडेंगे राजै जिस रीये निकल चुके हैं। और आप जो देख रहे हैं दरसेल इनको गरफ्तार करके राजस्व second-ivering हैं। सभी लोगं को गरेप्तार किया रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है। गरफ्तार किया जा रहा है। क्या कहेंगे उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़ नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये तिनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है नियमिति करन लेकर लेंगे एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार बढती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कि लिपक्ष के वादे का स्वागत है पर अभी समय उनके बास दो मैने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमिती कर्मचारी की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुचे हुए हैं और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं पंदरह हजार से संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंदरह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसम समझ पा रहे हैं यहाँ पर बड़ी संख्या में समीदा करमी अब जेल बहरा अंदोलन के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलन में दिख लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी चुट इस गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविदा करमचारी बैने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी विदान सवा का सत्र सुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विदान सवा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज आमारे सोगी और देजानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोत लाई जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले बाज़पा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नरान चंदिल भी आज पोचे जेल भरो आंदोलन का क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो आंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लो कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर लेंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा वीगट पॉने पा मिजो नरायंच अंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजयभी की सरकार बनती है तो सबको को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेश ने भी किया था क्या केंगे इस वादे का स्वागत है परंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए हैं 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संक्या में सम्विदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं आपर जो है सवीदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तौर पर ये आंदोलों क्या रूप लेता है इस जानकारी लिए बहुत शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सवीदा करमचारी रैपूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गृफ्तारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सवीदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सवीदा करमचारी महासियों के बैनर तले अ पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्श निमित करने का उन्हों ने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदाकर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे खोटकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सवत लाई जुड़ेएंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में लेगने देखा कि अब बी जे पी ने वादा की इससे पहले बाजपा कि शासनकाल में कॉंग्रिस ने भी ऐसा ही वादा किया था नरान चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का क्या सुरूप है इस अंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबदार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में करने के करके बोला गया एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगिगे लिपक्ष के वादे का स्वागत है परतू फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति कर्म की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से पंद्रह हजार से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार कर्मचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहेंगे रहुए राजश आप जिस तरीके से तस्सूरें दिखा रहे हैं हम समझ पा नहीं रहा हुए इस पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ स्कपोर्ट करने पहुंचे थे हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनकाय में यहाँ पर सविदाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बुरा अंदूरन के लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तौर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस पर एसमा लगाए जाने के बाद करमचारी और भड़क गये हैं उनके आंदुरन को समर्थन देरे नेता प्रतिपक्ष निराना चंदल भी पहुंच चुके हैं बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है अठारा से इकिस जुलाई के बीच में 36 गड़ विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चुले तो राजेश राज हमारे सोगी और ज़िद्र आनकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सवत लाइज जुडएंगे राजेश जिस तरिके से कॉंगरेस शासंकाल में भी जेपी ने वदा किया था, नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो रांदोलन का क्या सरूप है इस ऐखता है देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम ल पषिकार को यहां लेने के लिए आए है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीति करस्विस्था तो दसदील में करने के बोला गया था लेकिन हमारा और वीगत पाथ होने को है लेकिन सासन् सवर्हें भार कोईख निर्णारण नहीं लिया जा रहे है एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे इस वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय हैं उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे 36 गड़ के नारिया हरे लिए 36 गड़ का प्रमुक्त वहार है अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती कहण की मान गोले कर पूरे लोग भरी बारिश में यहाँ पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए हैं करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ़तार करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिती करण नहीं होता तब तक य समर्थन नेंगे तो क्या बीजेपि के कारकारता भी इस रहा है क्या कि बीजेपि कारके नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपि ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुन के यहाँ पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके है जैल बरा आदा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगाए जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुँच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारी और निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने यह एलान कर दिया है उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और जद्यानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गृबतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला ग पर भीटेशन कर रहेंग्ये आख जो नारायन चंदेल जी ने आज कहा कि एक वीजेपी की सरकार बंती है तो पूरे 36 गड़ के नारियां हरेली जो 36 गड़ का प्रमुक्ते वहार हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीती करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाय उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे इस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संख्या में संविधा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेप इस पूरे करम में बीजेपी के कार नहीं है बल्कि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्या है यहां पर जो है सविधा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा आप द सुत्री मां को लेकर अनुषित काली नहरताल कर रहे हैं प्रदेश के सविधा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में हैं अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भरग गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतीपक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मीों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज आमारे सोगी और जद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने ऐसा ही और असल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजेश इससाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भड़ा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को गरफटार किया जा नियमतिकरंड ये फिर भी आप लोकां दोलन क्या कहेंगे होसल भूलंद है रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे एक जो नराइं चंदेल जी ने आज कहा कि वीज़ेपी की सरकार बनती है तो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है ज़रा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है पंद्रह हजार से ज़ादा संख्या है और यह देखिए सामने गेट यह आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हजार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारीों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे इस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पा रहे हैं आपर बड़ी संविदा करमी आप जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके है लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदिल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलों ने दिख रहे हैं क्या नहीं रहूं इस पूरे करम में बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुँचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहाँ पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवा राइपूर के तूता धरना इस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी राइपूर में जुच चुके हैं यह सारे करमचारी अपती गरिफ्तारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गर सर्व विभागे सविदा करमचारी महासियों के बेनर तले अनुशित करिंध हरताल कर रहे हैं पर एसमा लगा जाने के बाद करमचारी और भढ़गे हैं उनके आंदोलन को समर्तंदे ने नेता प्रतिपक्ष निमित करने का उन्होंने वादा किया अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने सवीदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और दियानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोत तो लाइज जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा नराण चांदिल भी अच पोछे क्या सुरूप है कहँ exist ये राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों हैं इन सभी लोगो ग्रिफटार किया जा रहा है और सबसे बड़ Delhi संख्या महिलाओ की ए ग्रिफटार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको ग्रीबदार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये सासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला कहा था लेकिन हमारा आज विगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करन ल पूरे लोग भरी बारीश में या पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पोचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बन जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीर दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख् चुके हैं लेकिन चुकि यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदोलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहे हैं इस पूरे कारकरम में बीजेपी के कारकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पारे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर सविधा कर्मी आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तौर पर यह आंदोलन क्यारुस रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा कर्मचारी राइपूर में जुच चुके हैं ये सारे कर्मचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविदा कर्मचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा कर्मचारी उनके बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदर कर्मचारी ओं को निमित करने का उन्हेंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदर कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे राजेश राज हमारे सोघी और सद्र जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 तो लाई जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में रहादा कि अनि-वादा कि इससे पहले भाजपा कि शासनकाल में शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राज़स्वस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगो को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिती करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में बूलन है टटे रहेंगे, एक साथ डटे रहेंगे नियमिति करण लेख कर लेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजे पी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे? विपक्ष के वादे का स्वागत है परंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतिनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर् लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट य आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जिरा हुए राजर शाब जिस तरीके से तस्वीरे दिखा नहीं क्या रहें इस पूरे करम में बीजेपी के कार्यकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुन के में यहां पर जो है सविदा कर्मि आगे बढ़ चुके हैं जेल अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्यारूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब दस हजार करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आन्दोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा करमचारी रापूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा कर्मचारी 36 गड़ सर विभागे सविदा कर्मचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सवत लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ह भादा किया था नरान चंदेल भी आज पोचे जेल भरो अंदूलन का कि क्या कि सुरूप है इस अंदूलन की देखिये राहूल जेल भरो अंदूलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको ग्रिफ्टार करके राजिसattire सल को जो आस्ताइक जेल बनाया गया है उस में भरा जा रहा है और जो आप समाम लोग को ग्रिफ्तार चा रहा है और सब्चे बड़ी संख्या महिलाओ की है क्या आरे शोरे ये तिने फिर भी आप लोग का औल्ण क्या कहेंगे हौसले बुलंध है हौशल मुलं है एक साथ ड़े रहेंगे यहां टटे रहेंगे ची एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या केंगे इस वादे का स्वागत है परंतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन हैं दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जेल बनाया है उसमें रखा जा रहा है ल अब जेल बहरा अंदुलन के लिए लेकिन चुकि यहां पर बीजेपी ने कहा था नरणचंदल खुद पहुँचे थे कि वह समर्थन देंगे तो क्या बीजेपी के कारकरता भी इस अंदुलन में दिख रहे हैं क्या नहीं रहुँचे लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी लिए बहुत शुक्रिया आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविदा करमचारी रैपूर में जुच चुके हैं ये सारे करमचारी अपती ग्रिफतारी देने के लिए निकलेंगे 54 विभागों के सविदा करमचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा करमचारी महासुम के बैन आपको नेताप्रती प्रक्ष निराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा यह कहा है निराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मि को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र सुरू हो रहा है अठारा से 21 जुलाइग के बीच में 36 गडर विधान सभा का मान सुन सत्र उसमें हम पूरे तत्र्कों के साथ इनकी मांगों को पूरी टाकत के साथ उठाएंगे तो राजש राज हमारे सोगी और दिजनकारी के साथ एस खबर पर हमारे साथ 1 सीत लाई जुड़ेंगे राज जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में देखा कि अब बी जेपी ने वाधा किए इस Ste November ये ऐसा ही वाधा ऄसल से यह तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरबसल इनको गिरफ्तार करके राजीULस इससल तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अर्वीगत पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है हाँ बुलंद है ड प्रदर्शन कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति के इमांग बोले कर पूरे लोग भरी बारीश में या आप पूरे प्रदेश से 40,000 कर्मचारी लोग पहुंचे हुए हैं और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वह तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये दे अफ्तार करके औस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जिए रहूल राजेश आप जिस तरीके से तस पूरे करम में बीजेपी के कार्यकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर जो है सविदा कर्में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरांदुलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना ह रहे प्रदेश के सविदा कर्मचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 कर्मचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविद कर्मचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदुलन को समर्तंदेने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच च अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा यह कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने यह एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विदान सभा का सत्र शुरू हो रहा है अठारा से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ विदान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे जोड़े तो राजर श्राज हमारे सोगी और श्रूध जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक्साथ आदि जुड़ेंगे राजर जिस से से कॉंगरश शास निकाल में हमणे देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इसे पहबे भाज़पके शासनिक काल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था निरान चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदुलन का कि क्या क्या सुरूप है इस आंदुलन की क्या महिलाओ की है गरिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आया है क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमिति करन जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्त में नहीं थे तो दस दिल में कर देंगे करके बोला गया था लेकिन हम और रहेंगे एक साथ डटी रहेंगे झाने करण लेकर लेंगे एक जो नराहन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सब्सक्राइब शॉलब्सक्राइब अब इस समय के बास दो मैने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है तिनी बारिश में भीगते हुए भी आप ग्यों कर रहे हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा कर्मचारियों के निमीति कर्माइब को लेकर पूरे लोग भरी बारी इसमें यहां पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार कर्मचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है पंद्रह हजार से ज प्वस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करण नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जिरा हुए रहें राजश आप जिस तरीके से तस्वीर पूरे कारिकरम में बीजेपी के कारिकरता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहां पर जो है सविदाकरी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बहुरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह युकि बीजेपी का यह वादा है आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया आपका कर्मचारी 36 गड़ सर्व विभागे सविदा कर्मचारी महासियों के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदुलन पर एसमा लगाए जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी सविदा कर्मचारी भायों को आसुष्ट किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और ज़िद जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुड़ेंगे राजिश जिस तरीके से कॉंग्रेस शिएस अन्दूलन की दराफूल जेल भरो अन्दूलन की राजिए रहूल जेल भरो अन्दूलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके है और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको ग्रफतार करके राजे स्वी सekलं को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समय लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओ की है गरिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे सर हमको गरिफतार किया जा रहा है उसमें कोई संकोच की बात नहीं है क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए आये है क्योंकि हमारा एक सूत्री मांग है निमीति करण, जो राज ये तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे, तो धत दील में करनेंगे करके बोला गया था, लेकिन हमारा अज विक तौने पास साल को होने को है, लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्डन नहीं लिया जा रहा है पिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे हॉसल बुलंद है डटे रहेंगे एक साथ डटे रहेंगे नियमिती करन्ट लेकर रहेंगे एक जो नाराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंती है तो सब को नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे इस वादे का स्वागत है परन्तु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय ह पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुंचे हुए है और संख्या देखिए राहूल आप आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आन जो कारवाई हो जाए संविधा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में संविधा कर्मी आप जेल भरा अंदोलों के ल करता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविधा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही ये भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का ये वादा है अब देखना आगे ये होगा कि राजनतिक तोर पर ये आंदोलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्रिया आपका और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश शुबर से सविधा करमचारी रापूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गृफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविधा करमचारी चुटिस गड़ सर्व विभागे सविधा करमचा बता दें आपको नेता प्रती प्रक्ष निराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदल न हरताली सव्यदा कर्मियों के मंच से नराने चंदल ने ये ऐलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और से जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सो तो लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐस क्राम करमचारी किया रहा है और आप देख रहे हैं दरसल इनको गरिफतार करके राजिely भ। देख रहा है और आप क्राइब देखा है तो यहां को पड़कोई की बात क्याया है क्योंकि हम अपनेART कर ने के लिए आए हैं क्योंकि हमारा एक सुत्री मांग है निमीतिकरन जो राज ये तासन के दौरा जब सत्ता में नहीं थे तो ददील में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा विगर कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे ये इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है नियमितिकरन लेकर रहेंगे एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि एकर बीजेपी की सरकार पंती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या अब इस समय है उनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे लिए पूरे चतिस गड़ के नारिया अरे लिए जो चतिस गड़ का प्रमुक्त से वहार हैं अपने घरों में छोड़ करके अपने समीदा करमचारियों के निमीति करण की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें यह आप पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुंचे हुए हैं करने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफतार करके आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए सम्विदा जब तक खत्म नहीं ह होता तब तक यह जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरें दिखा रहे हैं हम समझ पारें आपर बड़ी संख्या में समीदा कर्मियाब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल करने पहुंचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहां पर जो है सविदा कर्मिया आगे बढ़ चुके हैं जेल भरा अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे य होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदोलन क्या रूट सो रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री मां को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविदा कर्मचारी अब हला बोल प्रदर्शन की तैयारी में हैं अब से थ सविदा कर्मचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं आंदोलन पर एसमा लगा जाने के बाद कर्मचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा कर्मचारी और निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाव घुसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे चर्थ राजेश चराज चेल के और विधान कारी के साथ इस ख़बर पर हमारे साथ इसक्ते अलाई जुडेंगे राजेश जेस से कांग्रेस शासन कल में देखा कि अब बीजेपी ने वादाखिय से पहले भाजपा की कांगरेस थी एससे वादाखिय था तूता धरनसल से ये तमाम कर्मचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको ग्रफतार करके राज़ुस्थाल को जो आस्थाइक जेल बनाए गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोग को देख रहे हैं इन सभी लोग को ग्रिफतार किया जा 아니야 है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे क्योंकि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिए क्योंकि हमारा एक सुत्री बांग निमीति करन जो राज यह तासन के द्वारा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दील में करने के करके बोला गया था लेकिन हमारा विकत कौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे नराएं चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमित करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था क्या कहेंगे इस बाद ही रिपक्श के वादे का स्वागत है परनतु फिर हाल हम सत्ता पक्ष के सासन में हैं वादा सत्ता पक् अपने समीदा करमचारियों के निमीती कहन की मांग बोले कर पूरे लोग भरी बारी इसमें या आप पूरे प्रदेश से 45,000 करमचारी लोग पहुँचे हुए है दिश्य क्रुप से और संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा कैमरामेन है जरा दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नजर आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15,000 से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आ का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब 15,000 करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी राहूल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं आपर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहां पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद बॉष पहुँँचे थे कि वो इस समर्थन ने तो क्या बीजेपी के करकरता भी इस अंदोलों में जे नहीं रहे हैं नहीं रहना, इस पूरे करम में बीजेपी के करकरता नहीं है बल्कि सिर्फ सपोर्ट करने पहुँचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी सुनके में यहाँ पर सविधा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बरा अंदुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह होगा कि राजनतिक तोर पर यह आंदुलन क्या रूप लेता है इस जानकारी के बहुत शुक्री आपका निमिती करण की एक सूत्री माँ को लेकर अनशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविधा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवारायपूर के तूता धरना इस तल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदुलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविधा करमचारी रापूर में जुट चुके हैं ये सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंगे चववन विभागों के सविधा करमचारी 36 गड़ सर विभागे सविधा करमचारी महासुम के बैनर तले अनिशित करिंध हरताल कर रहे हैं उनके आंदुलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल भी पहुंच चुके हैं तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष नरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविधा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है पूरी ताकत के साथ उठाएंगे तो राजेश राज हमारे सोगी और जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ 100 लाई जुड़ेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासनकाल में हमने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासनकाल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया देखिए राहूल जेल भरो आंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफ्तार करके राज़स्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम ल डिख्तार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे उसमा कोई संकोच की नहीं कि हम अपने अधिकार को यहां लेने के लिया है क्योंकि हमारा एक सुथी बाइं है son जिस असन के दौरा जब सत्ता में नहीं थे तो दस दील में कर लेंगे करके बोला गया था लेकिन हमारा अज विकर पौने पास साल को होने को है लेकिन सासन के दौरा कोई भी निर्ड़न नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या टाटे लेको लेका नियमेति वादे करन एक जो नरायन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बंते है तों सब को नियमित करेंगे ऐसा भी का क्वादे का स्वागत है परदू हृं के वादा सत्त्ता पक्ष का है अभी समय है उनके पास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं डटे हुए पूरे प्रदेश से पैंतालीस हजार करमचारी लोग पहुचे हुए है और यह संख्या देखिए राहूल आपको आपको वो तस्वीर दिखा देते हैं दीपा केमरामेन है जना दिखाए इनको देखिए आपको जहां तक नज़र आएगी आपको तमाम लोग निकले हुए है 15 हजार से जादा संख करवाई तोर पे जो जिए उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहें जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमिति करन नहीं होता तब तक यह जुटे रहेंगे जिरा हुए राहूल राजश आप जिस तरीके से तस्वीर दि दिखने हैं क्या आधि नहीं रहूं इस पूरे कर हम इस पूरे कारिक्रम में बीज करहता नहीं है बलकि सिर्फ सपोर्ट करने पहँंचे थे यहां पर जो है सविदा करी में आगे बढ़ चुके हैं जेल बर अंधुलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुक अनिशित काली नहरताल कर रहे प्रदेश के सविधा करमचारी अब हला बोल प्रदेशन की तैयारी में है अब से थोड़ी देर बाद नवाराइपूर के तूता धरना इस सलसे करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्र करमचारी और भड़क गए हैं उनके आंदोलन को समर्थन देने नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल भी पहुंच चुके हैं बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेता प्रतिपक्ष निरान चंदल का बड़ा बयान सामने आया सविदा करमचारियों को निमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बीजेपी सरकार बनी तो सविदा कर्मियों को निमित कर दिया जाएगा ये कहा है नरान चंदल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नरान चंदल ने ये एलान कर दिया है पूरे तत्यों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे पूरे तो राजेश राज हमारे सोगी और से जानकारी के साथ इस खबर पर हमारे साथ एक सोत लाई जुडेंगे राजेश जिस तरीके से कॉंग्रेस शासन काल में ने देखा कि अब बीजेपी ने वादा कि इससे पहले भाजपा के शासन काल में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही और भादा किया था नराने चंदिल भी आजप पोचे जेल अंदोलन का कि क्या क्या सुरूप है इस अंदोलन की एदखे रहोल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनसल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको को ग्रिफतार करके राजिस्विस्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और यह जो आप समाम लोगों को देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी होने को है लेकिन सासन के द्वारा कोई भी निर्ण नहीं लिया जा रहा है अरे शोरे यह इतनी फिर भी आप लोग का अंदोलन क्या कहेंगे होसले बुलंद है टटे रहेंगे एक साथ टटे रहेंगे नियमिति करन लेकर रहेंगे एक जो नराइन चंदेल जी ने आज कहा कि अगर बीजेपी की सरकार बनती है तो वो सबको नियमिति करेंगे ऐसा ही बादा कॉंग्रेस ने भी किया था विपक्ष के वादे का स्वागत है पेरहाल हम सत्ता पक्ष के इसासन में है वादा सत्ता पक्ष का है अभी समय हुनके बास दो महने का उनको वादा पूरा करना चाहिए अगर उन्हें फिर से सत्ता में आना है इतनी बारिश में भीगते हुए भी आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। से जादा संख्या है और ये देखिए सामने गेट ये आस्थाई जेल बनाया गया है और उस गेट से होकर के आने का सिलसला अभी भी लगातार जारी है करीब पंद्रह हज्जार करमचारी इस रैली में शामिल हुए थे और सब को गिरफ्तार करके आस्थाई तोर पे जो जेल उसमें रखा जा रहा है लेकिन इन करमचारियों का कहना है कि चाहे जो कारवाई हो जाए संविदा जब तक खत्म नहीं होता नियमितिकरा नहीं होता तब तक ये जुटे रहेंगे जी रहुल राजेश आप जिस तरीके से तस्वीरे दिखा रहे हैं हम समझ पारे हैं यहाँ पर बड़ी संख्या में संविदा करमी अब जेल भरा अंदोलों के लिए निकल चुके हैं लेकिन यहाँ पर बीजेपी ने कहा था नरण चंदल खुद पहुँचे थे कि वो समर् करने पहुचे थे बीजेपी ने क्लिए हम यह देख पा रहे हैं कि बड़ी संख्या में यहाँ पर जो है सविदा करमी आगे बढ़ चुके हैं जेल पर अंदोलन के लिए लेकिन साथ ही यह भी देखना होगा कि चुकि बीजेपी का यह वादा है अब देखना आगे यह खाद नवारायपूर के तूता धरना उस सल से करीब 10,000 करमचारी जेल भरने के लिए निकलेंगे और इस आंदोलन में शामिल होने के लिए प्रदेश भर से सविदा करमचारी रापूर में जुट चुके हैं यह सारे करमचारी अपती गरिफतारी देने के लिए निकलेंग तो बड़ी खबार इसी से जुड़ी बता दें आपको नेताप्रती पक्ष नराने चंदेल का बड़ा बयान सामने आया सविधा कर्मचारियों को नीमित करने का उन्होंने वादा किया है अगर बिजेपी सरकार बनी तो सविधा कर्मियों को नीमित कर दिया जाएगा ये कहा है नराने चंदेल ने हरताली सविदा कर्मियों के मंच से नराने चंदेल ने ये एलान कर दिया है हमने करमचारी भाईयों को आस्वस्त किया है कि हम अपने चुनाओ घोसना पत्र में इनकी मांगों को सामिल करेंगे और निमित करेंगे और आज कल से हमारी जो विधान सभा का सत्र शुरू हो रहा है 18 से 21 जुलाई के बीच में 36 गड़ा विधान सभा का मानसुन सत्र उसमें हम पूरे तत्यों के साथ तरकों के साथ इनकी मांगों को पूरी ताकत के साथ उठाएंगे राजश राज आज हमेरे सोगी और यानकारी के साहती सखबर पर हमारे साथ 800 लाइश जुड़ेंगे राजश जिस तरह से कंग्reath शासंकाल में बंदेखा कि अब बीज़ैपी ने वादा कि इससे पहले भाज़्पाके शासन कालन में कॉंग्रेस ने भी ऐसा ही वादा किया था नराने चंदिल भी आज पोचे जेल भरो अंदोलन का कि क्या क्या सुरूप है इस आंदोलन की देखिए राहूल जेल भरो अंदोलन शुरू हो चुका है तूता धरनासल से ये तमाम करमचारी निकल चुके हैं और आप जो देख रहे हैं दरसल इनको गरफटार करके राजिस स्थाल को जो आस्थाई जेल बनाया गया है उसमें भरा जा रहा है और ये जो आप समाम लोगो देख रहे हैं इन सभी लोगों को ग्रिफतार किया जा रहा है और सबसे बड़ी संख्या महिलाओं की है ग्रिफतार किया जा रहा है आपको क्या कहेंगे